कारकम के शुरुवात में मुझे एक दूखत खबर आपके साथ साजा करना है बिहार के दिग्ज नेता स्रिमान रगुबर प्रसाथ सी वे अब हमारे बीच नहीं रहे हैं मैं उनको नमन करता हूँ रगौंस बावु के जाने से बिहार और देश की राजनीती में सुन्य पैदा हुआ जमीन से जुड़ा व्यक्तित्व गरीबी को समझने वाला व्यक्तित्व पूरा जीवन बिहार के संगर्ष में बिताया जिस विचारधारा में वो पले बड़े जीवन भर उसको जीने का उन्होंने प्रयास किया मैं जब भारती जन्रता पार्टी के संगठन के कायरकरता के रूप में काम करता था उस काल से मेरा उनका निकट परिचेर रहा अनेग टीवी डिबेट में काफी बाद विवाद संगर्ष करते रहते थे हम लोग बाद में वो केंद्रिय मंत्री मंदल में थे यूपी एक में मैं गुजरात के मुख्यमंत्री के नाते भी उनके साथ लगातार संपर्ग में रहता था विकास के कामों को ले करके और पिछले तीन-चार दिन से वे चर्चा में भी थे उनके स्वास्थलाब के लिए बैस्वयम भी चिंता करता था लगातार जानकारिया लेता रहता था और मुझे लगता था बहुत ही जल ठीक होकर के वो वापिस बिहार के सेवा में लग जाएंगे लेकि उनके भीतर एक मन्थन भी चल रहा था जिन आदर्शों को ले करके चले थे जिन के साथ चले थे उनके साथ चलना अब उनके लिए संभव नहीं रहा था और मन पूरी तरह उस्जद्दो जहायद मा था और तीन-चार दिन पहले उन्होंने अपनी भावना को चिठी लिकर के प्रगट भी कर दिया लेकिन साथ साथ भीतर अपने खेतर के विकास की भी उतनी ही चिन्ता थी तो उन्होंने बिहार के मुख्यमंत्रीची को अपनी एक विकास के कामों के सुची भेज दी विहार के लोगों के चिन्ता विहार के विकास के चिन्ता उस चिठी में प्रगट होती है मैं नितिश जी से जुरू आगर करूंगा कि रगवश प्रसाज जी ने अपनी आखरी चिठी में जो भावनाय प्रगट की है उसको परिपूर्ण करने के लिए आप और हम मिलकर के पुरा प्रयास करें क्योंकि पूरी तरह विकास की ही बाते उन्होंने लिखी थी उसको जुरूर करें मैं फिर एक बार आज कारकम के प्रारम में ही स्रिमान रगुबर्व सी प्रशाज जी से आदर पुर्वक सरधाजली देता हूं उनको नमन करता हूं